Good morning everyone. Today we will talk about Chero dynasty of Palamu. Now, Mughal ruler Aurangzeb की मृत्यु के बाद जो मुगल रूलर आए वो लेटर मुगल्स कहलाए। Now later Mughals के शासनकाल में यहाँ के झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों पर लेटर मुगल्स का क्या प्रभाव रहा वही हम लोग देख रहे थे। हम लोग पहला छोटा नागपुर खास का नागवंश देख चुके हैं, नाग डायनेस्टी ऑफ छोटा नागपुर खास। आज हम लोग देखने जा रहे हैं Chero dynasty of Palamu, Palamu के चेरो वंश पर लेटर मुगल्स का क्या प्रभाव पड़ा। क्लियर? तो हम लोग देखेंगे चेरो रूलर कौन-कौन से चेरो रूलर आए उस समय और उसके कंटेम्प्रेरी मुगल रूलर कौन-कौन से कौन थे। क्लियर? तो पहला हम लोग देखेंगे साहेब राय, जिन, अ, जिनका राइन है 1697 to 1716 AD। Clear? ना चेरो रूलर साहिब राय के कंटेम्प्रेरी मुगल रूलर थे Bahadur Shah first, Jahandar Shah and Farrukhsiyar. Bahadur Shah first का राइन है 1707 to 12 AD, Jahandar Shah 1712 to 13 AD and Farrukhsiyar 1713 to 19 AD। Clear? Now Sahib Rai के मरने के बाद जो, अ, चेरो रूलर हुए वो हुए रंजीत राय। रंजीत राय का राइन है 1716 टू 22 एडी। इस समय मुगल सूबेदार ऑफ बिहार सरबुलंद खान, जो सरबुलंद खान जो बिहार के मुगल सूबेदार थे वो पलामू आए। क्लियर? और रंजीत राय के बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं जब देख रहे थे छोटा नागपुर खास, नाग डायनेस्टी ऑफ छोटा नागपुर खास। हम लोग देख रहे थे कि, अ, नाग, अ, रूलर जो थे यदुनाथ शाह के, अ, राइन में रंजीत राय ने टोरी परगना पर कब्जा कर लिया था और उस पर कब्जा बनाए रखा था अपनी मृत्यु तक। तो रंजीत राय जो पलामू रूलर थे, Ranjit Rai conquered Tori Pargana and held it it till his death, that is till 1722 AD। Clear? तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ये हमें ध्यान रखना है। ये हमें दो जगह मिला, एक चेरो डायनेस्टी ऑफ पलामू में एंड छोटा नागपुर खास, अ, नाग डायनेस्टी ऑफ छोटा नागपुर खास में। क्लियर? ना रंजीत राय के बाद जो अगला शासक आए वो हुए जयकृष्ण राय। जयकृष्ण राय, राय ने रंजीत राय को मारकर पलामू का राज्य हथिया लिया। क्लियर? ना जय, जयकृष्ण राय के राइन में, जयकृष्ण राय का राइन है, शासनकाल है 1722, 1722, 1770 एडी। क्लियर?
Now Jaikrishna Rai Chero ruler हुए पलामू के। इनके समय में 1730 एडी में मुगल सूबेदार ऑफ बिहार थे फखरुद्दौला। फखरुद्दौला ने पलामू का जो सालाना कर है वो पाँच हज़ार रुपये फिक्स किए। The annual rent of Palamu was fixed rupees five thousand. किन्होंने किया? फखरुद्दौला ने। क्लियर। नेक्स्ट 1733 एडी में, ये 1730 एडी में फखरुद्दौला जो मुगल सूबेदार ऑफ बिहार थे, और 1733 एडी में अलीवर्दी खां मुगल सूबेदार ऑफ बिहार, इन्होंने भी पलामू का जो रेंट है वो 5000 फिक्स किया, और जो कि सुंदर सिंह को दिए जाने थे। तो हम लोग कह सकते हैं कि जो ना, इनके जयकृष्ण राय के शासनकाल में ही अलीवर्दी खान ने अपने पलामू के, पलामू दौरा इन्होंने जब किया, अलीवर्दी खान ने जो कि बिहार के मुगल सूबेदार थे, जब इन्होंने झारखंड के पलामू का दौरा किया तो जो चेरोवंशी शासक जयकृष्ण राय के लिए सालाना पाँच हज़ार रुपये कर निर्धारित किया और पलामू से क-, पलामू से कर का वसूली करने के लिए कर का भार दे दिया सु-, राजा सुंदर सिंह ऑफ टेकारी। टेकारी के राजा सुंदर सिंह के द्वारा ये कर लेते थे अलीवर्दी खां। क्लियर। आगे देखते हैं हम लोग 1733 एडी में मुगल सूबेदार ऑफ बिहार अलीवर्दी खान ने, अ, पलामू के लिए पाँच हज़ार रुपये कर फिक्स किया, रेंट फिक्स किया, जो कि टेकारी के राजा सुंदर सिंह के माध्यम से लिया जाता था। क्लियर। Now in 1740 AD Mughal Subedar of Bihar Zainuddin Ahmad Khan army officers Hidayat Ali, Hidayat Ali ने भी पलामू का रेंट पाँच हज़ार रुपये सालाना फिक्स किया। ये हिदायत अली खान, ये जैनुद्दीन अहमद खान के आर्मी ऑफिसर थे। क्लियर। और इन्होंने ही ये पलामू का रेंट फाइव थाउजेंड रुपीज़ फिक्स किया था। क्लियर। पलामू के Chero Dynasty की बात करें in the year sixteen, seventeen fifty to sixty five A D, तो उस समय Palamu was suffering from chaos and disorder. Clear. तो और स-, साउथ पलामू और नॉर्थ पलामू, पलामू दो पार्ट में डिवाइड हुआ, सौ-, south Palamu and north Palamu. South Palamu was under the capture of Chero dynasty and north Palamu was under Muslims and Rajput. Clear.
यहाँ कह सकते हैं हम लोग नॉर्थ पलामू में मुस्लिम और राजपूत यहाँ शक्तिशाली हो गए। ना in 1765 AD East India Company को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिल गई 1765 एडी में। ठीक है, हम लोग 1750 टू 65 एडी की बात कर रहे हैं। दीवानी मिलते ही और देख रहे हैं हम लोग यहाँ पलामू इस टाइम में बहुत मिसमैनेज था, यहाँ षड्यंत्र रचे जा रहे थे। तो at this time Palamu was suffering from chaos और इसी का फ़ायदा ईस्ट इंडिया कंपनी ने उठाया। Britishers took full advantage of this situation और यहाँ एंटर किए और और इसी सिचुएशन का और इस तरह से यहाँ मुग़ल सत्ता भी कमज़ोर हो गई। हिदायत, हम लोग कह सकते हैं हिदायत अली खान जो मुग़ल सूबेदार ऑफ बिहार थे, उनका ये लास्ट कह सकते हैं लास्ट हस्तक्षेप था पलामू के ऊपर मुग़लों का। Clear, that's all about Chero dynasty of Palamu. Next video में हम लोग नेक्स्ट डायनेस्टी का देखेंगे, हम लोग लेटर मुगल्स का और भी डायनेस्टी पर क्या प्रभाव पड़ा। Thank you.